आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये बोला गया है कि हमें उस स्ट्रक्चर का नाम देना है, बताना है जो कि एसोसिएटेड होता है with the locomotion in frog. Frog के लोकोमोशन के साथ, मतलब फ्रॉग जो एक जगह से दूसरी जगह जाता है किस स्पेशली स्ट्रक्चर की वजह से जाता है। तो दोस्तों फ्रॉग्स के अंदर अगर हम उस स्ट्रक्चर की बात करें तो उस उनके जो फ्रॉग्स के जो हिंड लिम्स होते हैं वो अगर हम देखें तो वो क्या होते हैं, स्ट्रेटन्ड होते हैं। और उन स्ट्रेटन्ड हिंड लिम्ब की वजह से हम कह सकते हैं कि वो क्राउचिंग कर सकते हैं और या फिर हम कह सकते हैं कि वो लोकोमोशन कर सकते हैं। बेसिकली ये जो फ्रॉग होता है उसका हम बोलें स्केलेटल सिस्टम, तो उसके स्केलेटल सिस्टम में क्या होता है, बोन्स होती हैं और जॉइंट्स होते हैं, ठीक है। बोन्स और जॉइंट्स दोनों ही क्या होती हैं, वॉलेंट्री मसल्स होती हैं। बेसिकली हम कह सकते हैं कि फ्रॉग के स्केलेटल सिस्टम के अंदर वॉलेंट्री मसल्स का अटैचमेंट होता है, वॉलेंट्री मसल्स अटैच होती है। और फिर ये जो मसल्स होती हैं ये फर्दर डिवाइडेड होती है, हम कह सकते हैं किसमें डिवाइडेड होती है, एक होती है फ्लेक्सर्स में डिवाइड और एक होती है एक्सटेंसर्स में डिवाइड, ठीक है। बेसिकली फ्रॉग जो है वो किसके थ्रू मूव करते हैं, तो फ्रॉग की जो मूविंग होती है हम कह सकते हैं लीपिंग के थ्रू मूव करते हैं फ्रॉग। और ये लीपिंग बेसिकली किसकी वजह से पॉसिबल होती है, because of hind limbs. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।